नमस्कार साथी, आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बात करेंगे आपके हिंदी व्याकरण के ये प्रैक्टिस नंबर थ्री होगा, जो कि फर्स्ट और सेकंड हमने अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। पहला प्रश्न है आपके सामने कि वाक्य में प्रयुक्त लोकोक्ति का उचित शब्द अर्थ है, यानी कि फ्रेश ब्लड दिया है। तो वैसे पता है कि अगर फ्रेश का लिया जाए तो बहुत लोग कहेंगे कि ताज़ा, ठीक है। क्या होता है? ताज़ा। और ब्लड का मतलब क्या हो गया? खून, यानी ताज़ा खून। अगर इसके हिसाब से देखा जाए तो ताज़ा खून होना चाहिए, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। लेकिन फिर आप गलत हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? गलत। कभी भी खून जो होता है वो आपका ना ताज़ा होता है और ना गर्म होता है, ठीक है ना। हाँ, जो खून होता है एकदम नया खून होता है। कौन सा होता है? नया खून होता है। स्वच्छ तो कह सकते हैं, लेकिन फ्रेश का मतलब स्वच्छ नहीं होता है आपका, ठीक है। इसलिए इसको हम लोग नहीं लेकर चलेंगे। तो जो आपका ऑप्शन नंबर सी है वही आपका राइट आंसर होगा। और ऑप्शन नंबर सी का मतलब क्या? नया खून। तो इसका सही सही जवाब होगा नया खून, ठीक। अगले क्वेश्चन की बात करें और अगला क्वेश्चन है कि समास बताइए, भर पेट में समास कौन सा है। इसमें बताना है कि भर पेट जो है इसमें समास क्या है। तो भर पेट को ऐसे भी तोड़ेंगे तो भर और उसके बाद से क्या हो जाएगा? पेट हो जाएगा। तो इसमें देखेंगे कि जो पहले आ रहा है भर आ रहा है और उसके बाद से पेट आ रहा है। तो जिसका पूर्व पद क्या होता है? प्रधान होता है, उस वो कौन सा होता है? तो जिसका पूर्व पद प्रधान होता है वो आपका अव्ययी भाव समास होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बात करें अगले ऑप्शन की बी नंबर पे, तो बी नंबर दिया है द्वंद्व समास। तो द्वंद्व समास सबको पता है, जिसमें दोनों पद क्या होते हैं? प्रधान होते हैं। जिसमें दोनों पद क्या होते हैं? प्रधान होते हैं। और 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 या और या उसके बाद से अथवा, और या अथवा का क्या होता है? लोप होता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? द्वंद्व समास कहते हैं। जैसे माता पिता, तो माता और पिता में कौन सा छुपा हुआ है? और छुपा हुआ है, तो माता और क्या हो जाते हैं? पिता। समझ रहे हैं ना। उसी तरह से जो है अगर बात किया जाए आपका, ठीक है, सीताराम, अगर बात किया जाए सीताराम, तो सीताराम में कौन सा समास है? द्वंद्व समास है। इसमें आ रहा है सीता और और का क्या हो गया यहाँ पे? लोप हो गया, और उसके बाद से आ रहे हैं राम, तो सीता और राम ये कौन से समास होते थे? द्वंद्व समास। उसके बाद से तत्पुरुष समास, समाज यहाँ लिखा है, हालांकि समास होना चाहिए। तत्पुरुष समास आप जानते हैं कि तत्पुरुष समास क्या होता है, यानी कि इसमें उत्तर पद प्रधान होता है और कर्म से लेकर अधिकरण तक इसके कुल छः भेद होते हैं। कर्म से लेकर अधिकरण तक इसके कितने भेद होते हैं? छः भेद होते हैं। इन चीज़ों को भी आप याद रखेंगे, ठीक है। उसके बाद से जो है बहुव्रीहि समास, आप जानते हैं कि जो बहुव्रीहि समास होता है इसमें दोनों पद प्रधान नहीं होते हैं, बल्कि अन्य अर्थ प्रधान होता है। क्या होता है? अन्य अर्थ प्रधान होता है। बहुव्रीहि समास में अन्य अर्थ की प्रधानता होती है, इसमें कोई भी पद प्रधान नहीं होता है। तो पूछता है कि ऐसे समास बताइए जिसमें कोई भी पद प्रधान नहीं होता है, वो होता है बहुव्रीहि समास। जैसे बात करते हैं दशानन। क्या बात करते हैं हम लोग? दशानन। दशानन का मतलब जिसके दस आनन है जिसके, अर्थात कौन सा? रावण। यानी कि इसमें जो है किसी भी पद की प्रधानता न होकर किसी तीसरे शब्द के बारे में बताता है, वो आपका कौन सा समास होता है? बहुव्रीहि समास होता है। ठीक, तो आ गया समझ में आपको। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। और अगला क्वेश्चन ये है, क्या है अगला क्वेश्चन? तो देखेंगे, इसमें कह रहा है कि जो एक दिन बैठे बैठे यह बात अपने ध्यान में चढ़ी कि कोई कहानी ऐसी कहिए कि जिसमें हिंदवी छूट और किसी की बोली का पुट न मिले, पंक्ति किस लेखक किस लेखक की है? मलिक मोहम्मद जायसी, मुंशी साल्ला खां, राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद या मुंशी शाह मुंशी सदा सुखलाल, ये है। तो इसमें से बताइए किन की जो है ये रचना है आपका, ये आपको बताना है। तो देखिए इसमें जो ऑप्शन नंबर आपका बी है वो आपका राइट आंसर होगा, यानी कि मुंशी ईशा अल्लाह खां, ये इनकी रचना है, याद रखेंगे इसको, ठीक है ना। हाँ, इनकी रचना है जो कि अल्लाह खां की कृति है और रानी केतकी की कहानी से उद्धृत है। यह ध्यान रखना, रानी केतकी की जो कहानी है उनसे क्या है, ये उद्धृत है, यानी उनसे जो है ये लिया गया है, ठीक है, तो याद रखेंगे। और ये मलिक मोहम्मद जायसी की पंक्तियाँ इस तरह हैं। तो देखिए मलिक मोहम्मद जायसी की पंक्तियाँ जो है आपका बता देते हैं कि तुर्की अरबी हिंदवी भाषा जेतो आही, जा जामे मार्ग प्रेम का सबय सराहे ताही, ये जो है मलिक मोहम्मद जायसी की है, ठीक, तो याद रखेंगे इसको अच्छे से, ठीक है। अगला देखिए, अगला है कि निम्न में से क्रिया विशेषण अव्यय चुनिए, यानी कि क्रिया विशेषण क्या चुनना है, क्रिया विशेषण तो होना चाहिए लेकिन क्या होना चाहिए, अव्यय होना चाहिए, ये आपको बताना है। जैसे कुत्ता भौंक रहा है तो यहाँ पे तो क्रिया है लेकिन विशेषण नहीं है, ठीक है, क्रिया की विशेषता नहीं बता रहा है। अधिक मत बोलो, इसमें भी नहीं है। राम खाना खा रहा है, ये तो आपका इसमें भी क्रिया है लेकिन क्रिया की कोई विशेषता नहीं है। इसका मतलब है कि चौथे का जो होगा ऑप्शन नंबर कौन सा होगा, डी, यानी कि राधा रात भर जागती रही, तो ये जो होगा आपका क्रिया विशेषण अव्यय है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। वैसे जानते हैं क्रिया चार प्रकार की होती है, पता है ना आपको। चलिए देखते हैं अगले क्वेश्चन की। और अगला क्वेश्चन ये है कि निम्न में से कौन जीवनी है, कौन जीवनी है? अतीत के चलचित्र, चिंतामणि, आवारा मसीहा, नीड़ का निर्माण। तो इसमें पूछ रहा है कि कौन से, कौन जो है जीवनी है, निम्न में से कौन जीवनी है। तो जीवनी के बारे में ये हमसे पूछ रहा है कि कौन सा है जो आपका जीवनी है।
तो देखिए जीवनी जो है वो आपका आवारा मसीहा है। कौन है? आवारा मसीहा एक जीवनी है। तो आवारा मसीहा एक जीवनी है, इसका मतलब क्या सर? तो ये किसकी है? तो ये ध्यान रखना, विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित। किसके द्वारा? तो ये है आपके विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित। किसके द्वारा भाई? विष्णु प्रभाकर, विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित जो है प्रसिद्ध बांग्ला लेखक शरद चंद्र चट्टोपाध्याय की जीवनी है। शरत चंद्र चट्टोपाध्याय की क्या है ये जीवनी है, जबकि अतीत का चलचित्र महादेवी वर्मा का है। तो ध्यान रखना, अतीत के चलचित्र अगर पूछ ले तो आपका कौन सा होगा? महादेवी वर्मा का हो जाएगा, ठीक है। और चिंतामणि आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा रचित हिंदी का निबंध ग्रह है, ठीक है। उसके बाद से जो है नील का निर्माण फिर जो है आपका हरिवंश राय बच्चन का है। ये नील का निर्माण किसका है? हरिवंश राय बच्चन का है, ठीक है। तो याद रखेंगे इन सभी को, ठीक है। और अभी बताएं अतीत का चलचित्र महादेवी वर्मा का है, ये किसका है? महादेवी वर्मा का है, तो इसको आप याद रखेंगे, ठीक। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन देखिए आप इसको, इसको ध्यान से पढ़ना होगा। कह रहे हैं कि छः से आठ तक अपठित बोध दिया गया है, आपको इसको पढ़कर जवाब देना है। तो देखिए पढ़ लेते हैं एक बार इसको। क्या है कि इस संसार में धन ही सब कुछ नहीं है। बोल रहा है कि संसार, संसार में धन ही सब कुछ नहीं है। धन की पूजा तो बहुत कम जगहों में होती देखी गई है। संसार का इतिहास उठाकर देखिए और उदाहरण ढूंढ ढूंढ कर सामने रखिए तो आपको विदित हो जाएगा कि जिनकी हम उपासना करते हैं, जिसके लिए हम आंखें बिछाने तक को तैयार रहते हैं, जिसकी स्मृति तरोताज़ा रखने के लिए हम अनेक तरह के स्मारक चिन्ह बनाकर खड़े करते हैं, उन्हें उन्होंने रुपया कमाने में अपना समय नहीं बिताया था। ध्यान रखिए, बल्कि उन्हीं ने कुछ ऐसे काम किए थे जिनकी महत्ता हम रुपये से अधिक मूल्यवान समझते हैं। जिन लोगों के जीवन का उद्देश्य केवल रुपया बटोरना होता है, उनकी प्रतिष्ठा कम हुई है। तो ध्यान रखिएगा भाई, ये बहुत ही महत्वपूर्ण और फैक्ट बोला है यहाँ पे। अधिकांश संस्थाओं में उन्हें किसी ने पूछा तक नहीं है। सही बात है, उन्होंने जन्म लिया, रुपया कमाया, परलोक की यात्रा की, उसके बाद परलोक यात्रा की, किसी ने जाना तक नहीं कि वे कौन थे और कहाँ गए। मानव समाज स्वार्थी अवश्य है, पर वह स्वार्थ की उपासना करना नहीं जानता। अंत में वे ही पूजे जाते हैं जिन्होंने अपने जीवन को अर्पित करते समय सच्चे मनुष्यता का परिचय दिया है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही अच्छा चीज़ें इसमें आपको लिखा गया है। तो चलिए देखते हैं प्रश्न कौन सा है। तो छठवां प्रश्न ये है आपका, क्या है कि गद्यांश का उचित शीर्षक होगा। क्या धन की लोप लोलुपता होगी, धन की महत्ता होगी, मनुष्यता का महत्व होगा, या धन और मनुष्यता होगा? तो इसमें बताया है आपका धन और मनुष्यता दोनों साथ साथ लेकर चला है। इसका मतलब जो उचित विकल्प होगा पढ़ने से उसको गद्यांश को हमारे, वो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा होगा भाई साहब? ऑप्शन नंबर सी होगा। अरे ये नहीं आप बता पाएंगे तो और क्या बता पाएंगे भाई साहब, समझ रहे हैं ना। चलिए अगला है कि उपयुक्त गद्यांश के अनुसार संसार में किस तरह के मनुष्य की पूजा होती है। अब देखिए कैसे मनुष्य की पूजा होगी ये आपको बताना है इसमें। तो देखिए जो धनार्जन एवं त्याग दोनों करता है, क्या ये सही होगा? जो पैसे को कल्याणकारी कार्यों में लगाता है, नहीं भाई साहब, ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। देखिए ये तो बिल्कुल नहीं मिल रहा है, ठीक है। जो मानवता की सेवा करने में लगा रहता है, नहीं, मानवता के बारे में तो यहाँ पे बातें नहीं हुई है, धन के बारे में बात हुई है और मनुष्यता के बारे में बात हुई है। तो देखिए अगला विकल्प देखिए, तो इसका मतलब यही सही होगा कि जो सच्चे मनुष्यत्व मनुष्यत्व के लिए कार्य करते हैं, बिल्कुल जो सच्चे मनुष्य के लिए कार्य करते हैं वही आपका जो होता है, आपका संसार में किस तरह के मनुष्य की पूजा होती है, तो इसी तरह के मनुष्य की पूजा होती है, ठीक है। अगला देखिए, अगला है कि धन की पूजा से क्या अभिप्राय है? क्या धन से ज़्यादा मानवता प्रबल है? नहीं भाई साहब, ठीक, ये जो है आपका गलत है, समझ रहे हो ना। उसके बाद से धन कमाने वाला अधिक नाम नहीं कर पाता है, सही बात है, कुछ हद तक तो सही है क्योंकि वो बताया था उसमें। धन की पूजा व्यक्ति को स्वार्थी बनाता है, धन की पूजा व्यक्ति को क्या बनाता है? स्वार्थी बनाता है। नहीं, उस धन से हमें, धन की पूजा से कोई व्यक्ति जो है व्यक्ति को स्वार्थी बनाती है, कोई ज़रूरी नहीं है ये, ठीक है। उसके बाद से धन कमाने की अपेक्षा सच्चा मनुष्य होना ज़्यादा अच्छा है, सही बात है। अगर धन कमाने की अपेक्षा अगर अगर आप सच्चा एक मनुष्य हैं, एक ईमानदार पुरुष हैं, तो आपका मान जान सबसे ज़्यादा होगा। तो सबसे अच्छा यही होगा कि धन कमाने की अपेक्षा सच्चा मनुष्य होना ज़्यादा क्या होगा, बेटर होगा। यानी कि ऑप्शन नंबर आपका कौन सा होगा, ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला शब्द देखिए। अब देखिए यहाँ पे पूछ रहा है कि शुद्ध शब्द छाटिए, क्या अभ्यस्त होता है, अभ्यस्त होता है, अभयस्त होता है या अव्यस्त होता है। तो देखिए इसमें जो है हम जानते हैं बहुत लोग आएंगे ऑप्शन नंबर ए पे, लेकिन ऑप्शन नंबर ए आपका गलत होता है। अभ्यस्त तो होता ही नहीं है, ये भी नहीं होता है। इसका मतलब कौन सा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि अव्यस्त होता है। क्या होता है? अभ्यस्त होता है। हालांकि हम लोग बोलचाल में क्या बोलते हैं, तो बोलचाल में ज़्यादातर देखते हैं लोग बोलते हैं अभ्यस्त, क्या बोलते हैं, अभ्यस्त, लेकिन ये गलत है, ठीक है। तो हमारा विकल्प सी जो होगा वो आपका राइट आंसर हो जाएगा, अभ्यस्त होता है, ठीक। अगला देखिए, अगला है कि कौन सा शब्द तुर्की भाषा का नहीं है। अब ये पता होना चाहिए कि तुर्की भाषा का शब्द कौन सा है, तुर्की का पूरा पता होगा तब आप बता सकते हैं कि तुर्की भाषा का शब्द कौन सा है कौन सा नहीं है। तो देखिए यहाँ पे जो होगा ये आपका ऑप्शन नंबर ए पैगंबर, भाई पैगंबर साहब, ये जो होता है आपका तुर्की भाषा नहीं है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो होगा आपका राइट आंसर होगा। तो सर तुर्की भाषा नहीं है तो पैगंबर भाषा है कौन सा? तो ध्यान रखिए ये अरबी भाषा है। क्या है? अरबी भाषा है। बाकी चेचक, बेगम और बारूद ये सभी जो है आपके तुर्की भाषा है, ठीक है। लेकिन पैगंबर जो है आपका कौन सा है? अरबी भाषा है। आप इन चीज़ों को ध्यान रखिएगा, ठीक है। पैगंबर का अर्थ आप जानते हैं क्या होता है? पैगाम देने वाला। पैगंबर का अर्थ क्या होता है? पैगाम देने वाला, ठीक है। अगला देखिए, अगला पूछ रहा है कि जल प्राण पुत्र किस शब्द का अनेकार्थी है? तो देखिए जल प्राण पुत्र, प्राण मतलब जीवन। सर जीवन देखिए ना, सीधा ऑप्शन नंबर डी है, इसमें तो सोचना ही नहीं है। ऑप्शन नंबर डी आपका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा। समझ रहे हैं ना। तो किसी एक चीज़ को पकड़ लीजिए इसमें से, अनेकार्थी वाले में से आप तुरंत बता सकते हैं उसका। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें। अगला क्वेश्चन ये है कि उपवाक्य पहचानिए, वह आदमी जो कल आया था आज भी आया है। वह आदमी जो कल आया था आज भी आया है। तो इसमें आपको पहचानना है कि उपवाक्य कौन सा है। ठीक है, उपवाक्य कौन सा है। तो यहाँ पे देखेंगे तो उपवाक्य जो होगा, ठीक है, इसमें अगर आप देखेंगे तो जो उपवाक्य आपका होगा वो कौन सा होगा, तो इसमें जो होगा आपका वो होगा ऑप्शन नंबर बी। कौन सा होगा, बी होगा, यानी कि विशेषण उपवाक्य है। क्या है, विशेषण उपवाक्य है। अब कैसे है, तो देखिए वह आदमी जो कल आया था, दिया है कि वह आदमी जो कल आया था आज भी आया है। इस वाक्य में जो कल आया था आश्रित उपवाक्य है, लेकिन विशेषण उपवाक्य का उदाहरण है। समझ रहे हैं ना, आश्रित उपवाक्य का मतलब कि एक दूसरे के ऊपर ऊपर जो निर्भर रहता है, समझ रहे हैं ना। तो इस तरह कार्य करते हैं तो विशेषण उपवाक्य कहलाते हैं। तो ध्यान रखिएगा, जो आश्रित उपवाक्य विशेषण की तरह कार्य करते हैं, जो आश्रित उपवाक्य होते हैं वो विशेषण की तरह कार्य करते हैं, तो वहाँ पे जो होता है वो आपका कौन सा होता है, तो वो होता है आपका विशेषण उपवाक्य, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा होगा आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें। और अगला क्वेश्चन है कि कौन सी ध्वनि महाप्राण नहीं है। अब पता है कि सर एक बार ऊपर उठे अल्प प्राण महाप्राण अल्प प्राण महाप्राण, ये हमने पढ़ा दिया है, आप जाकर देख सकते हैं। यानी कि दूसरा और चौथा जो होता है वो कौन सा होता है, तो महाप्राण होता है, दूसरा और चौथा। ठीक है, अल्प प्राण महाप्राण अल्प प्राण महाप्राण, तो दूसरा चौथा महाप्राण होता है। ऐसे में पूछा महाप्राण नहीं है तो ये ख दूसरे नंबर पे आता है, नहीं होगा। घ भी चौथे नंबर पे आता है, नहीं होगा। झ भी चौथे नंबर पे आता नहीं होगा। ये तीसरे नंबर पे आता है अल्प प्राण है, यानी कि ये आपका राइट आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर कौन सा होगा आपका, option number C is the right answer. ठीक है, अगला देखिए, अगला क्या है कि निम्न पद वया प्रत्यय लगने से बना है। कौन सा है जो इसमें वया प्रत्यय लगने से बना है? ऐसे तो देखेंगे आपको सभी लगेगा कि सब जो है वया प्रत्यय से ही मिलकर बना हुआ है, लेकिन नहीं, सभी वया प्रत्यय से मिलकर बने नहीं है। तो सर जो हमारा इसका आंसर, सटीक आंसर होगा वो कौन सा होगा? तो देखिए सटीक आंसर आपका होगा वो सी होगा। कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर आपका सी होगा। अब कहेंगे कैसे, तो सर एक एक की व्याख्या हम लोग कर लेते हैं ठीक से, देखिए ज़रा ध्यान से। ठीक है, तो अगर बात करें खाना क्रिया, जो खाना है, जो खाना क्रिया है, खाना में जो वया प्रत्यय लगता है तो वया प्रत्यय लगने से बना है खवैया। खाना में वया प्रत्यय लगने से क्या बना है? खवैया बना है। उसी तरह से बात करें तो यह जो है याद रखिएगा ये कौन सा है, तो ये कृदंत प्रत्यय एक होता है। कृदंत प्रत्यय में हम लोग लगाकर इसको बनाते हैं। उसी तरह से डांटना, देखिए डटैया है ना, तो डटैया का मतलब होता है डांटना, और डांटना शब्द में जो है ध्यान रखेंगे, डांटना शब्द में जो है इसमें जो है आपका प्रत्यय ए आ लगा है। क्या लगा है? ए आ लगा है, आया। डांटना में आया प्रत्यय लगने से क्या बना है? डटया बना है। ठीक उसी तरह से खवैया है, खवैया का तो बारे में बात कर रहे हैं। अब उसके बाद से और है इसमें क्या है कि सर जो हमारा ए प्रत्यय है इससे मिलकर आपके बने हुए हैं, तो ध्यान रखेंगे। तो जो हमारा विकल्प होगा वो आपका कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा। बाकी सब आया प्रत्यय से मिलकर क्या हुआ है? बने हुए हैं। ठीक है, वया प्रत्यय किसी में नहीं है, सिर्फ किस में है? तो ऑप्शन नंबर सी वाले में है। ठीक, याद रखेंगे इसको, ध्यान रखेंगे। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें। और अगला क्वेश्चन है कि निम्न में एक देवता का पर्यायवाची नहीं है। अब देवता के पर्यायवाची शब्द आप सभी को आना चाहिए, अगर देवता का पर्यायवाची शब्द आएंगे तभी हो पाएगा। तो इसमें जो है कि पर्यायवाची नहीं है, तो ये ध्यान रखें निर्जर नहीं है। निर्जर जो है ये देवता का पर्यायवाची शब्द नहीं है, तो ध्यान रखिएगा। जो हमारा किंकर देवता का पर्यायवाची नहीं है, तो ध्यान रखेंगे यहाँ पे सॉरी थोड़ा सा गलती हो गया, क्या है ये किंकर है, कौन सा है भाई साहब? तो किंकर है, ये ऑप्शन नंबर आपका सी होगा। कौन सा होगा? सी। किंकर जो होता है ये देवता का पर्यायवाची नहीं होता है, तो होता किसका है? तो देखिए ये सेवक का पर्यायवाची होता है। किसका होता है? सेवक का पर्यायवाची होता है। अगर पूछे किंकर किसका होता है तो आप बताएंगे सेवक का पर्यायवाची होता है। किसका होता है? सेवक का पर्यायवाची होता है। ठीक है, बाकी बचे निर्जर, त्रिदश और गिरवाड़, ठीक है, ये सभी किसके पर्यायवाची हैं? आपके देवता के हैं। सिर्फ किंकर जो है देवता के पर्यायवाची शब्द नहीं है। ठीक है, देवता के और पर्यायवाची शब्द जान सकते हैं आप लोग। क्या होता है? देव होता है, सुर होता है, विबुध होता है, अमृतेश होता है, अप अपहर्य होता है। ठीक है, ये सभी होते हैं। अगला क्वेश्चन है कि अगला क्वेश्चन है कि अन्वीक्षण का संधि विच्छेद होगा। देखिए अन्वीक्षण का संधि विच्छेद पूछा है, हो सकता है आने वाले समय में आपसे पूछे कि इसमें संधि कौन सी है। तो देखिए जब भी हुआ के पहले अगर कोई चीज़ आधा रहती है तो वहाँ पे जो होता है आपका यण संधि होती है। कौन सी संधि होती है भाई साहब? तो वहाँ पे जो संधि होती है आपकी यण संधि होती है। कौन सी संधि होती है? यण संधि। अब अन्वीक्षण है तो देखिए अन्न धन वीक्षण ये तो हो ही नहीं सकता, अनुधन ऐसा नहीं हो सकता, ये भी नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर कौन सा होगा आपका? सी, अनुधन ईक्षण। इसका मतलब होता है अन्वेक्षण। अन्वीक्षण क्या होता है? अन्वीक्षण। और इसमें कौन सी संधि है? यण संधि है, ध्यान रखेंगे। ठीक, अगला है कि गौधन चरित्र की संधि है। तो देखिए जब भी विसर्ग के बाद से च आता है तो इसके बीच किसका आगमन होता है? आधा सौ का आगमन हो जाता है। तो आधा सौ किसमें है सर? इसमें नहीं, इसमें नहीं, इसमें नहीं, इसमें है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, अगला देखिए, अगला है क्या? अगला है कि ठेठ हिंदी का ठाठ किसकी रचना है? अभी पूछ रहा है कि ठेठ हिंदी का ठाठ किसकी रचना है, तो ध्यान रखिए ये ठेठ हिंदी का ठाठ जो है ये रचना है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, जिनको हम लोग हरिऔध के भी नाम से जानते हैं। ये भी प्रश्न हमारे एग्जाम में पूछ लेता है कि अयोध्या सिंह उपाध्याय को किस नाम से जाना जाता है, तो हरिऔध के नाम से जाना जाता है। और ठेठ हिंदी का ठाठ इन्हीं की रचना है। ठीक है, इन्हीं की रचना है। उसके बाद से बात करें हरिऔध द्वारा रचित उपन्यास है, ठीक है। और अधखिला फूल इनका उपन्यास है, ध्यान रखिएगा, अधखिला फूल जो है इनका उपन्यास है। और चीज़ें, जबकि ज्योतिरीश्वर ठाकुर की रचना जो है वर्णन रत्नाकर नामक गद्य काव्य है। किशोरी दास वाजपेयी हिंदी के सुप्रसिद्ध व्याकरणाचार्य थे, आप पता है, ठीक है। और हिंदी शब्दानुशासन जो है, हिंदी शब्द मीमांसा, हिंदी वर्तनी एवं शब्द विश्लेषण विश्लेषण, भारतीय भाषा विज्ञान आदि जो है इनकी प्रमुख कृतियाँ हैं। और पंडित चंद्रधर शर्मा गुलेरी अपनी कहानी उसने कहा था से प्रसिद्ध है। उसने कहा था, इनकी जो कहानी है उसने कहा था, ठीक है, ये इनकी प्रसिद्ध कहानी है, ठीक है। तो चलिए अगले क्वेश्चन की बात करें और अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, शुद्ध वाक्य छाटिए। अब देखिए शुद्ध वाक्य छाटना है, ठीक है, क्या करना है आपको, शुद्ध वाक्य छाटना है कि इनमें से कौन सा जो है आपका शुद्ध वाक्य है। उस वन में प्रातःकाल के समय का दृश्य बहुत ही सुहावना होता है, क्या आपका विकल्प ए सही है? तो देखिए ये वाला सही नहीं है। अब क्यों सही नहीं है? तो ये देखिए प्रातःकाल क्या बोला यहाँ पे, तो यहाँ पे जो बोला है प्रातःकाल बोला है और के समय, तो प्रातःकाल तो खुद ही समय बता रहा है, तो यहाँ पे समय कैसे आ सकता है, नहीं आ सकता है। उसी तरह से सुबह बता रहा है तो सुबह के साथ फिर समय आ गया तो ये भी नहीं हो सकता है। फिर देखिए वन में प्रातःकाल दृश्य बहुत ही सुहावना होता है। देखिए इसमें कहीं प्रातःकाल के बाद से समय नहीं आया है, इसका मतलब है कि ऑप्शन नंबर आपका सी राइट होगा। फिर देखिए उस वन में सवेरे समय, अब देखिए सवेरे भी दिया और समय भी दिया, इसका मतलब ये तीनों विकल्प गलत हैं। विकल्प जो आपका सी है ये आपका शुद्ध विकल्प है, ठीक है। तो ऐसे आपको पता कर लेना है अच्छे से। अगला है क्या कि किस शब्द में उपसर्ग नहीं है, कौन सा ऐसा शब्द है जिसमें उपसर्ग नहीं है? देखिए अपवाद अप उपसर्ग है, प्रभाव प्र उपसर्ग है, पराजय पराज उपसर्ग है, और ओढ़ना, ओढ़ना आपकी क्रिया है। क्या है आपकी? ओढ़ना आपकी क्रिया है, इसलिए इसमें आपका उपसर्ग नहीं है, तो याद रखेंगे इसको, ठीक है। याद क्या रखना है यार, समझना है सीधा सीधा, बार बार याद आ रहा है, ठीक है ना। चलिए याद तो आती ही है। ये देखिए निम्नलिखित स्त्रीलिंग शब्द है किन्नर, अंतरी, अहिंसा, अपरिग्रह। पूछा है कि स्त्रीलिंग शब्द क्या है, आपसे पूछा हुआ है कि भाई साहब स्त्रीलिंग शब्द क्या है इसमें। तो देखिए जो स्त्रीलिंग शब्द है वो है अहिंसा। अहिंसा नहीं करनी चाहिए, वाक्य बनाइए भाई साहब, क्या बनाइए, वाक्य बनाइए। तो अहिंसा नहीं करनी चाहिए भाई साहब, अहिंसा नहीं करनी चाहिए, अहिंसा नहीं करनी चाहिए या हिंसा नहीं करना चाहिए, ठीक है, हिंसा नहीं करना चाहिए।
पाप नहीं करना चाहिए, अहिंसा करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो है आपका ऑप्शन नंबर बी क्या होगा, स्त्रीलिंग शब्द होगा। बाकी जो है शेष सभी पुल्लिंग शब्द है। क्या है? पुल्लिंग शब्द है। किन्नर भी, अंतरी भी और परिग्रह भी, ये जो है आपके पुल्लिंग शब्द है। इन चीज़ों को ध्यान रखेंगे, ठीक है। हाँ, सत्य, अहिंसा, अहिंसा के मार्ग पर चलना चाहिए, यानी हिंसा नहीं करनी चाहिए, तो करनी चाहिए नहीं आ रहा है, इसका मतलब कि ये स्त्रीलिंग शब्द होगा, ठीक है। बाकी सभी बच्चे पुल्लिंग हैं, ध्यान रखेंगे। रत्नावली दोहा संग्रह किसके द्वारा रचा? अरे भाई रत्नावली, अगर कोई बंदा अगर ये नहीं जानता है रत्नावली किसके द्वारा है तो फिर क्या पढ़ने से कोई फ़ायदा है? रत्नावली दोहा संग्रह किसकी रत्नावली है? तो ध्यान रखिएगा ये जो है रत्नावली की है। किसकी है भाई साहब? रत्नावली। किसके द्वारा रचा गया? तो रत्नावली के द्वारा रचा गया, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका ए सही होगा, ठीक है। हाँ, तो ध्यान रखेंगे। उसके बाद से बात करें तेईसवें प्रश्न की, और तेईसवां प्रश्न ये है कि लिंग बताइए, मन गढ़ंत, मन को गढ़ने वाला। तो मन को गढ़ने वाला यहाँ से आप लिंग इसका निर्धारण नहीं कर सकते। इसका मतलब कि पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसक लिंग सर कोई नहीं होगा। सीधा कौन सा होगा? इसका मतलब है कि आपका जो सीधा आंसर होगा वो आपका उभय लिंग होगा। क्या होगा भाई साहब? उभय लिंग होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर होगा, ठीक है। अगला देखिए, अगला है कि वाक्यांश का एक शब्द बनाइए जिसके हृदय में ममता नहीं है। अरे भाई जिसके हृदय में अगर ममता नहीं है वो निर्मम होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका ए सही होगा। क्या होगा? निर्मम होगा। उसके बाद से और इनकी व्याख्या के बारे में बात करें तो सर यहाँ पे देखेंगे कि जिसके हृदय में दया ना हो, जिसके हृदय में दया ना हो वो निर्दय होता है। क्या होता है? निर्दय होता है, ठीक है। और जो डरे नहीं वो क्या होता है? निर्भय होता है। तो जो डरे ही नहीं उसके लिए क्या होगा? निर्भय शब्द होगा। समझ रहे हैं ना? तो याद रखें, ऐसे इसको जो है आप पहचान सकते हैं, ठीक। अगला क्वेश्चन है और यह अंतिम प्रश्न आपका है, किस वाक्य में विराम चिन्ह का उचित प्रयोग नहीं हुआ है? अब मैंने मनुष्य में मानवता देखना चाहती हूँ, उसे देवता बनाने की मेरी इच्छा नहीं। वह दूर से बहुत दूर से आ रहा है, वह दूर से बहुत दूर से आ रहा है, ठीक है, नहीं है पूछा है इसमें। सुनो सुनो वह गा रही है, सही है। प्रिय महाशय मैं आपका आभारी हूँ। देखिए प्रिय महाशय, अब जब किसी को बोला जाता है प्रिय महाशय तो वहाँ पे ये चिन्ह नहीं आता है, कॉमा नहीं आता है, ये आता है एक्सक्लेमेशन मार्क, समझ रहे हैं ना, ये वाला चिन्ह होना चाहिए। तो आपका जो जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी होगा और यही राइट होगा, ठीक है। उचित प्रयोग नहीं है तो यहाँ पे आपका प्रयोग सही नहीं है, तो ध्यान रखिएगा। प्रिय महाशय में मैं आपका भारी हूँ, प्रिय महाशय के बाद जो है आपका एक्सक्लेमेशन मार्क आएगा, आश्चर्यजनक यानी कि संबोधन वाला चिन्ह आएगा, ठीक है, का प्रयोग होना चाहिए, तब जाके सही होगा ये वाला चिन्ह, ठीक है। तो मुझे आशा है कि ये 25 क्वेश्चन जो है आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो भाई शेयर, सब्सक्राइब और फिर वही बात, बेल आइकन को दबाना ना भूलेगा, जो भी वीडियो अपलोड हो तुरंत आपके पास पहुंचे।